मुझसे एक अवेयर इन्वेस्टर ने पूछा कि वो अपने Portfolio में स्मॉल कैप फ़ंड रखना चाहते हैं, लेकिन कई एडवाइज़र ने सलाह दी जिसमें कई कई फंड का नाम बताया, किसी ने ए बताया, किसी ने बी बताया, किसी ने सी बताया, लेकिन किसी एडवाइज़र ने ये नहीं बताया कि कोई फंड रखे तो क्यों रखे, कोई फंड ना रखे अपने Portfolio में तो क्यों नहीं रखे। वो केवल रिकमेंड करते हैं, उसका लॉजिक या उसका रिकमेंडेशन के कारण क्या है इसके बारे में चर्चा वो नहीं करते। और इसी क्रम में उन्होंने मुझसे रिक्वेस्ट किया कि आप SBI Small cap fund का रिव्यू करें और उसका एनालिसिस करके बताएं कि ये क्या होना चाहिए, सो that हर इन्वेस्टर अपने इन्वेस्टमेंट टेम्परामेंट, उसके रिस्क प्रोफाइल के हिसाब से ये निर्णय ले सके कि उनको अपने Portfolio में SBI Small cap fund रखना चाहिए या नहीं। तो आज हम बात करेंगे स्मॉल कैप फ़ंड के बारे में। और सबसे पहले देखें ये कितना पुराना फंड है। इसका रेगुलर जो स्कीम है वो तेरह साल पाँच महीने पुराने हो गए, एज हो गए हैं इसके, और डायरेक्ट फंड जो है वो दस साल एक महीने, जनवरी दो हज़ार बारह में डायरेक्ट शुरू हुआ था, तब से इन्होंने ये शुरू कर दिया, इसके साथ ही शुरू किया हुआ है। और टोटल एक्सपेंसेस रेशियो रेगुलर में ये 1.83% है, जबकि डायरेक्ट में 0.70% है। ये रेगुलर और डायरेक्ट क्या है इसके बारे में यदि आप जानना चाहते हैं, इस पर एक वीडियो बना रखी है, आप हमारे प्लेलिस्ट में जाके इसको देख सकते हैं। और अब बात करते हैं एसेट अंडर मैनेजमेंट की। ये जो है पंद्रह हज़ार दो सौ बानवे करोड़ है और स्मॉल कैप के लिहाज से ये एसेट अंडर मैनेजमेंट काफ़ी बड़ा बड़ा Portfolio है। अब बात करते हैं सबसे पहले कि इसकी जो रिव्यू करेंगे ये हम तीन पैरामीटर पर करेंगे। पहला है Portfolio analysis करेंगे, देखेंगे Portfolio में क्या है। उसके बाद रिटर्न की एनालिसिस करेंगे, देखेंगे कैसा रिटर्न है, क्या होना चाहिए, और उसके बाद करेंगे कि वो रिटर्न जो मिलेगा उसमें रिस्क कितना होगा, रिस्क एनालिसिस क्या है। तो सबसे पहले Portfolio analysis की बात करते हैं। उसमें हम देखते हैं कि यदि पिछले तीन क्वार्टर और जर्मनी जनवरी 2023 का Portfolio के बारे में इक्विटी और डेट के बारे में यदि बात करें तो हम देखते हैं कि सबसे कम सबसे कम जो कैश या डेट था वो 5.885% था जनवरी दिसंबर 2022 क्वार्टर में, और सबसे अधिक इक्विटी सबसे अधिक इक्विटी उसी क्वार्टर में 94.115% था, जबकि सबसे अधिक कैश एंड डेट जनवरी जून 2022 क्वार्टर में था, जून 22 क्वार्टर में था, फर्स्ट क्वार्टर में, जबकि इक्विटी सबसे कम उसी क्वार्टर में थी। तो ये तो है Portfolio का पोजीशन इस लिहाज से कि कितना इक्विटी में इनका होल्डिंग है, कितना कैश या डेट में है, और जनवरी महीने में ये 7.49 परसेंट कैश है और 92.51 परसेंट इक्विटी है। ये तो हो गई इक्विटी और डेट या कैश के डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में। अब हम देखते हैं कि ये आउट ऑफ 92.51 परसेंट जो इक्विटी जनवरी के महीने में है उसका क्या बाइफर्केशन है। तो हम देखते हैं कि जायंट और लार्ज कैप में इट इज 4.87 परसेंट, मिड और स्मॉल कैप में 95.13 परसेंट। अब देखें, अब इसको देख लें कि जायंट और लार्ज में 4.87 परसेंट ही है और मिड और स्मॉल कैप में 95 प्लस परसेंटेज है। जैसा कि आप जानते हैं कि मिड और स्मॉल कैप में रिस्क अधिक होते हैं, सो ये तो कहा ही जा सकता है कि SBI Small cap में रिस्क है। हालांकि small cap as such is a risky fund, तो निश्चित रूप से SBI Small cap भी रिस्की होगी। अब इसका कंपैरिजन हम कैटेगरी एवरेज से करेंगे आगे वीडियो में, फिर देखेंगे कि अधिक रिस्क रिटर्न के लिहाज से है या नहीं है। अब देखते हैं अगस्त 2022 से जनवरी 2023 तक में टोटल नंबर ऑफ स्टॉक्स जो चेंज हुए हैं, 50 सबसे कम स्टॉक थे, सबसे अधिक चौवन स्टॉक है। आज के दिन में इसके पास चौवन स्टॉक्स हैं। सो नंबर ऑफ स्टॉक्स पचास चौवन, इट्स एनफ। इससे अधिक होने से फिर मैनेज करना is quite difficult. Top five holding जो है इट इज 19.61% टू 23.06% मीन्स ये वेरिएशन जो है अगस्त और अगस्त 22 से जनवरी 23 के बीच में है। और टॉप थ्री सेक्टर्स में जो डिस्ट्रीब्यूशन है ये 40 टू 45.99% मीन्स 46% है। अब इसको यदि हम देखें छह सात महीने का यदि हम देखें स्ट्रेटजी, तो हम देखते हैं कि ना ही नंबर ऑफ स्टॉक्स में कुछ अधिक चेंज हुआ है, न ही अधिक चेंज टॉप फाइव होल्डिंग्स में हुआ है और न ही अधिक चेंज टॉप थ्री सेक्टर्स में हुआ है। इसलिए हम ये कंक्लूड कर सकते हैं कि Portfolio में जो फंड मैनेजर का जो स्ट्रेटजी है वो पिछले अगस्त और जन से अभी तक कोई खास चेंज नहीं हुआ है। चेंज तो हुआ है, लेकिन चूंकि एक्टिव फंड है तो चेंज तो होंगे, लेकिन कोई खास ऐसा सब्सटेंशियल चेंज कुछ नहीं दिख रहा है। अब बात करते हैं Portfolio टर्नओवर की और देखते हैं कि category average it is 116.04% whereas portfolio turn ratio of SBI Small Cap is 61%. It is almost half of that one. Portfolio turnover, इसके बारे में यदि कुछ जानना हो तो इसकी भी वीडियो बनी हुई है, इस आप हमारे प्लेलिस्ट में जाके इसको देख सकते हैं। और अब देखते हैं, जैसा कि हम Portfolio turn over ratio के बारे में हम समझते हैं कि जिसका Portfolio turn over ratio अधिक, वो अधिक एक्टिव फंड, और चूंकि अधिक एक्टिव फंड होगा तो उसके एक्सपेंसेस अधिक होंगे, और एक्सपेंसेस अधिक होंगे तो उसके रिटर्न कम होंगे, या कह सकते हैं टोटल एक्सपेंसेस रेशियो उसके अधिक बढ़ेंगे। इसकी चर्चा हम आगे करेंगे कि क्या जो मैंने कहा कि इस लिहाज से इसमें अधिक एक्सपेंसेस हैं, पता नहीं रिटर्न का क्या है, तो देखूँगा उसके आगे जब रिस्क एनालिसिस की बातें करेंगे तो क्या ये बेहतर है या बेहतर नहीं है, क्योंकि यहाँ SBI Small cap का एक्सपेंसेस रेशियो काफी कम है, जबकि category average is quite high, it is more than hundred sixteen point zero, hundred sixteen percent. अब बात करते हैं रिटर्न की। रिटर्न में सबसे पहले एनुअल, पिछले पाँच साल का रिटर्न जब देखा हमने, तो हमने देखा कैटेगरी का, स्मॉल कैप कैटेगरी का, बेंचमार्क का और SBI Small cap का। तो हम देखते हैं सबसे पहले कैटेगरी का, तो it varies from minus eighteen point six three percent to sixty three point one five percent, ये पिछले पाँच साल का है। कितना वेरिएशन है देख लें। 2021 में इट वाज 63.15%, 2022 में माइनस जीरो फोर और 2018 में इट वाज माइनस eighteen point six three percent. ये ध्यान रखें, ये एनुअल रिटर्न है, ये 20 और 21 के बीच का रिटर्न है और ये पीरियड कोरोना का था, ये पीरियड कोरोना का था। तो ध्यान रखें इस बात को कि ये इंपैक्ट जो है, there is no change in the fundamental, it is only because of the sentiment कि ये 2020 में लगा था पता नहीं कोरोना में क्या हो जाएगा, 21 में वो इंप्रूव करके 63.15% रिटर्न दिया हुआ है। और यदि हम बेंचमार्क की बात करें तो यहाँ भी देखते हैं कि सबसे अधिक रिटर्न 2021 में इट इज 59.11% और यहाँ देखते हैं ये वेरी करता है twenty, minus twenty three point six two to fifty nine point one one percent. यहाँ भी वेरिएशन काफी अधिक है। इसका मतलब कि कैटेगरी का, स्मॉल कैप का कैटेगरी का जो रिटर्न है वो बेंचमार्क, बेंचमार्क है इसका NSE 250, sorry S and P 250 small cap TRI इसका है, अ, बेंचमार्क। तो कैटेगरी एवरेज जो है it is better than the NSE two, uh, uh, S and P 250 small cap index. और इसका कंपैरिजन जब SBI Small cap से करते हैं तो हम देखते हैं कि आउट ऑफ 5 इयर्स 18 से 22 के बीच में 3 साल 2019, 2020 और 2022, इस 3 साल में इनका जो रिटर्न है ये बेंचमार्क से भी ऊपर है और कैटेगरी से भी ऊपर है। केवल एक साल 2021 में जो 20 और 21 के बीच का कोरोना पीरियड था उसमें इनका रिटर्न, यदि क्वांटिफाई करें रिटर्न को 47.56% return is not bad, but if you compare with that of category and the benchmark it appears कि इसका रिटर्न इन दोनों से कम है। और 2018 में जबकि माइनस, अ, नेगेटिव रिटर्न थे, ये बेंचमार्क से बेहतर हैं, ये बेंचमार्क से बेहतर है, लेकिन कैटेगरी एवरेज से कम है। तो एनुअल रिटर्न के बेसिस पे हम कंक्लूड कर सकते हैं कि आउट ऑफ 5 इयर्स इन्होंने 3 साल काफी अच्छा रिटर्न किया, तो this fund may be kept in the portfolio. अब देखते हैं अगला रिटर्न। मैं बता दूं बेंचमार्क की जो बातें कर रहा था वो बेंचमार्क है S and P B S E two fifty small caps total return index है बेंचमार्क यहाँ। अब अगला रिटर्न देखते हैं trailing return. Trailing return means you can say C A G R रफली। सी ए जी आर की जब बातें करते हैं तो थ्री इयर्स का लिया है, फाइव इयर्स का लिया है, टेन इयर्स का लिया है, and I think it should not be taken more than ten years, it's my opinion, because ten year is sufficient time to जज एनी fund. Category average का लिया है हमने तो तीन साल में 26.35 परसेंट, फाइव ईयर्स में 11.85 परसेंट, दस साल में 19.09 परसेंट, लेकिन जनवरी महीने का जो एक महीने का रिटर्न जो है it is in minus so far as category small cap category is concern. यही बातें यदि करते हैं बेंचमार्क की तो हम देखते हैं कि बेंचमार्क के सारे जो सी ए जी आर हैं वो कैटेगरी एवरेज से नीचे हैं। तीन साल में भी कम है, पांच साल में भी कम है, दस साल में भी कम है, और जनवरी 2023 एक महीना का यदि रिटर्न लेते हैं तो इसमें भी कम है। और जब देखें हम तो SBI Small Cap की यहां फिर देखते हैं हम इन पांच साल में फाइव इयर्स और टेन ईयर जो ट्रेलिंग रिटर्न जो three years, five years, ten years और जनवरी तेईस की बातें यदि कर रहे हैं तो हम देखते हैं कि फाइव इयर्स और टेन इयर्स में इनका सी ए जी आर कैटेगरी और बेंचमार्क से ऊपर है, और थ्री इयर्स के उसमें it is more than benchmark but below category. हालांकि जनवरी में ये निगेटिव रिटर्न है, सबसे अधिक निगेटिव रिटर्न है, लेकिन ये एक महीने का रिटर्न है, अभी काफी समय है। एक महीना के, के रिटर्न से हम किसी फंड के बारे में हम जजमेंट नहीं, जज नहीं कर सकते उसको ये अच्छा है या बुरा है, अभी इसमें समय है देखने का। तो इन तीन, तीन ट्रेलिंग रिटर्न में दो ट्रेलिंग रिटर्न काफी बेहतर हैं और थ्री इयर्स वाले में सबसे बेहतर तो नहीं है, लेकिन बेंचमार्क से स्टिल जो पैसिव फंड है उससे स्टिल ये बेटर है। तो ट्रेलिंग रिटर्न के लिहाज से भी हम कह सकते हैं कि ये बेहतर फंड है, इसको अपने Portfolio में रखा जा सकता है। अब बात करते हैं हम रोलिंग रिटर्न की। रोलिंग रिटर्न जो लिया हुआ है यहां हमने टेन इयर्स का लिया हुआ है और थ्री इयर्स का एवरेज लिया हुआ है। और जब हम बात करते हैं all eight parameters are here, that is return statistics के बारे में एवरेज, मैक्सिमम, मिनिमम, ये देखते हैं कि ये तीनों ही पैरामीटर में और we can say that it is in all the eight parameters ये कैटेगरी एवरेज से ये बेहतर है। एवरेज भी 25.13 परसेंट दिया हुआ है इन्होंने, मैक्सिमम 46.77 परसेंट है, मिनिमम जो है माइनस वन पॉइंट नाइन टू परसेंट गया। हालांकि इसमें जनवरी महीने का नहीं लिया गया है। और जब रिटर्न डिस्ट्रीब्यूशन की बातें यदि करते हैं तो निगेटिव रिटर्न केवल 1.24 टाइम्स ही हुआ है, जबकि कैटेगरी एवरेज it is 11.59 percent. और यदि मोर देन 20 परसेंट रिटर्न की बातें करें तो SBI Small Cap में 62.1 परसेंट का रिटर्न दिया है मोर देन 20 परसेंट, और जबकि कैटेगरी का ये 47.66 परसेंट था। इस लिहाज से भी देखते हैं हम कि रोलिंग रिटर्न के लिहाज से भी ये फंड को अपने Portfolio में रखा जा सकता है। और अब यदि ये तो रिटर्न की बातें की, अब यदि रिस्क की बातें यदि करें तो रिस्क में हमने चार रेशियो लिया हुआ है, Sharpe, Sortino, alpha and beta. और Sharpe ratio की यदि बात करें, it is 0.92 percent. Sharpe ratio, Sortino ratio, alpha, beta, इसके बारे में मैंने एक वीडियो बना रखी है। यदि इसको आप देखना चाहें तो आप प्लेलिस्ट में जाके इसका लिंक पे जाकर क्लिक कर सकते हैं, इसको आप देख सकते हैं। Sharpe ratio means risk adjusted return, Sortino ratio means downward risk adjusted return है, alpha मींस बेंचमार्क से कितना ऊपर दे रहा है, और beta shows the volatility of the fund. तो इन चारों ही चीज में जो Sharpe ratio is also very good, Sortino is also very good, alpha 5.16, it is above the benchmark by 5.16 percent, and beta 0.77, small cap होते हुए भी इसका beta 0.77, it's a good sign. और जब कैटेगरी के एवरेज की बातें यदि करते हैं तो देखते हैं कि Sharpe ratio से Sharpe ratio S B I small cap का बेहतर है, alpha थोड़ा सा कम है लेकिन ऑलमोस्ट कैटेगरी एवरेज के बराबर है, और beta भी अच्छा है, इससे कम beta है, इसका मतलब SBI Small cap का beta बेहतर है। और इसकी तुलना मैंने बताया था कि केवल Portfolio टर्नओवर, जिसकी हम चर्चा हमने इस वीडियो में अर्ली फेज में किया हुआ था, जिसमें बताया था हमने कि Portfolio turnover category average का 116.04 परसेंट है, जबकि SBI Small cap का 61 परसेंट है। और इसको यदि लिंक करें हम Sharpe ratio से तो देखते हैं कि SBI Small cap का Portfolio turn over ratio कम होते हुए इसका Sharpe ratio बेहतर है, और कैटेगरी एवरेज का Portfolio turn over ratio अधिक होते हुए इसका Sharpe ratio कम है। तो यदि Portfolio turn over ratio और Sharpe ratio मिला के यदि कंपेयर करें SBI Small cap की विद द कैटेगरी रिटर्न, तो हमें लगता है कि ये काफी बेहतर फंड है। फ्रेंड्स, ये पूरा डिटेल रिव्यू देखने से कुछ बातें सामने आती हैं। सबसे पहला पॉजिटिव पॉइंट्स है इसमें, ये काफ़ी पुराना फंड है और टेस्टेड भी है और अच्छा रिटर्न का रिकॉर्ड है इसका। इसका Portfolio टर्नओवर कैटेगरी एवरेज के हिसाब से 61 परसेंट है, जबकि कैटेगरी का 116.04 परसेंट है। और उससे बड़ी बातें ये हैं कि Sharpe ratio इसका 0.92 है against the category return of category average of 0.86 percent. It's a very positive points. Annual return हमने पांच स्लॉट्स का लिया हुआ था, जिसमें तीन स्लॉट्स में इसने कैटेगरी और बेंचमार्क से बेहतर प्रदर्शन किया है।
एक में दोनों से ख़राब किया है और एक में दोनों के बीच का प्रदर्शन किया है। So we can say that out of five period period 2018 से 2022 तक का लिया हुआ है, जिसमें करीब चार साल इसने काफ़ी अच्छा प्रदर्शन किया है। ट्रेडिंग रिटर्न में फाइव ईयर टेन ईयर में दोनों से बेहतर बेंचमार्क और कैटेगरी से बेहतर प्रदर्शन किया है, जबकि थ्री इयर्स में उन्होंने बीच का किया है, कैटेगरी और बेंचमार्क रिटर्न के बीच का। हालांकि जनवरी तेईस में इनका रिटर्न नेगेटिव है, जो इन दोनों से कैटेगरी और एवरेज रिटर्न से अधिक नेगेटिव रिटर्न है। रोलिंग रिटर्न में ऑल पैरामीटर्स में इसने सबको आउट परफॉर्म किया हुआ है। रिस्क जो है इसका 0.77 है against the category average of 0.81 percent. It's also very good. कुछ नेगेटिव पॉइंट्स हैं, नेगेटिव पॉइंट्स को नहीं भी कह सकते हैं, जैसे इनका इक्विटी कंपोजिशन रफली 90 टू 95 परसेंट मूव करते रहता है, जो कि एक इंडिकेशन है कि अधिक रिस्क है। हालांकि ये स्मॉल कैप फंड है, रिस्क तो आ, होगा ही, otherwise you can not expect that much of return. एक और नेगेटिव पॉइंट्स दिख रही है इसमें कि इसकी होल्डिंग तीन सेक्टर में अराउंड 40 टू 45 परसेंट मूव करता है। यदि ये सेक्टर बेहतर प्रदर्शन करते रहा तो काफ़ी अच्छा परफॉर्म करेगा, बट यदि कहीं ये तीन सेक्टर में से ऑल थ्री सेक्टर्स या कोई एक सेक्टर खराब परफॉर्म करेगा तो इसका इम्पैक्ट इसके रिटर्न पे आएगा। और एक छोटा सा नेगेटिव पॉइंट्स और है कि इसका alpha जो है it is 5.16 against the category average of 5.39। हालांकि थोड़ा कम है, कोई विशेष कम नहीं है, तो इसको आप नेगेटिव मान सकते हैं या नहीं भी मान सकते हैं। So keeping in all view details, all the things, हम हालांकि निर्णय तो आपको लेना है कि uh, ये आपको सूट करता है, ये कैटेगरी का, इस कैरेक्टरिस्टिक्स का फंड या नहीं, लेकिन मेरे व्यक्तिगत विचार से यदि हमारे Portfolio में स्मॉल कैप फंड हो, है, रहना है, तो SBI Small cap को रखा जा सकता है। यदि मेरा ये वीडियो आपको पसंद आया हो, इसको लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें, कुछ क्वेरीज हो कमेंट करें, कुछ चीज़ें अच्छी लगी हो इसके बारे में बताएं, कुछ चीज़ें अच्छी नहीं लगी हो इसके बारे में ज़रूर बताएं। और यदि आप फर्स्ट टाइम हमारे इस चैनल के व्यूअर्स हैं तो हमारे चैनल एस्ट्रॉन TaxFin को सब्सक्राइब करें। ये वीडियो ख़त्म होने के पहले मैं एक डिस्क्लेमर दे दूं कि मैं कोई mutual fund सलाहकार नहीं हूं।
नहीं मैं कोई वादा करता हूँ कि हमारे द्वारा उपाय दिए गए सुझावों को फॉलो करने से आप ओवरनाइट करोड़पति बन जाएंगे या दो साल में आपके फंड तीन गुने हो जाएंगे। हाँ, इतना ज़रूर मैं कह सकता हूँ कि यदि इन सुझावों को आप फॉलो करेंगे तो आपको आपके इन्वेस्टमेंट पे अच्छे रिटर्न मिलने की पूरी उम्मीद है। एक और बता दूं कि मैं किसी फंड का प्रमोशन नहीं करता हूं। Thank you.